Welcome to bedigital. दोस्तों, आज के वीडियो में बात करेंगे अशासकीय विद्यालय में टीजीटी एवं पीजीटी अध्यापकों की जो भर्ती होती है उसमें मेरिट लिस्ट किस तरीके से तैयार की जाती है। तो चलिए सीखना शुरू करते हैं। यहाँ पर विभाग द्वारा प्रकाशित एक मेरिट लिस्ट है जिसके आधार पर मैं आपको समझाने का प्रयास करता हूँ। तो हाई स्कूल की बात करें तो सबसे पहले आपको हाई स्कूल का जो पूर्णांक है वो आपको यहाँ पे देखना पड़ेगा। हाई स्कूल का पूर्णांक किसी किसी का पाँच सौ हो सकता है, किसी का छः सौ हो सकता है। उसके बाद प्राप्तांक आपको देखना पड़ेगा। तो हाई स्कूल के प्राप्तांक और पूर्णांक के आधार पर आपको सबसे पहले अपना परसेंटेज निकालना होगा। तो परसेंटेज निकालने के लिए जैसे यहाँ पे आप दो दो सौ छप्पन आप देख सकते हैं, दो सौ छप्पन गुणा सौ बट्टे आपके जो प्राप्तांक है पाँच सौ। तो आप ये कैलकुलेशन करेंगे तो लगभग जो इसका परसेंटेज आएगा हाई स्कूल का वो fifty one point two zero के आसपास आएगा। तो इस तरीके से सबसे पहले आपको हाई स्कूल का अपना परसेंटेज निकाल लेना है हाई स्कूल की मेरिट निकालने के लिए। उसके बाद जितना भी आपका हाई स्कूल का परसेंटेज होगा उसको आ, उसका आपका टेन परसेंट करना है। तो इसका आपको टेन परसेंट गुणा टेन परसेंट करेंगे तो जो आपकी गुणांक बनेगी वो बनेगी फाइव पॉइंट वन फोर। तो इस तरीके से आप जो है किसी का भी हाई स्कूल का परसेंटेज निकाल सकते हैं और उसका गुणांक निकाल सकते हैं। तो इस तरीके से हाई स्कूल का जो परसेंटेज होगा उसका टेन परसेंट लिया जाता है। अब बात करते हैं इंटरमीडिएट का। तो इंटरमीडिएट में भी, इंटरमीडिएट में भी सेम प्रोसेस है। इंटरमीडिएट में जो पूर्णांक होंगे वो आपको देखना पड़ेगा और जो प्राप्तांक होंगे वो भी आपको देखना पड़ेगा और उसका प्रतिशत आपको निकालना पड़ेगा कि आपके कितने प्रतिशत हो सकते हैं। तो हो सकता है कि आपके पूर्णांक छः सौ हो या पाँच सौ, वो डिपेंड करेगा आप किस बोर्ड से आपने इंटरमीडिएट पास किया। तो उसका भी प्रतिशत निकालने का वही फार्मूला है, तीन सौ बत्तीस जो आपको प्राप्तांक प्राप्त होंगे गुणा सौ करेंगे और उसके बाद आपको डिवाइड करना पड़ेगा जो आपके पूर्णांक होंगे। तो इस तरीके से कैलकुलेशन करने के बाद जो प्रतिशत इसका आएगा ये आएगा इंटरमीडिएट में fifty five point three zero के आसपास। तो यहाँ पे आपको इंटरमीडिएट का जो भी परसेंटेज रहेगा उसका भी आपको टेन परसेंट लेना होगा। तो यहाँ पे आप उसका टेन परसेंट कर देंगे तो जो है आपका प्रतिशत जो आ जाएगा, जो गुणांक जो आ जाएगा वो आ जाएगा five point five point five three के आसपास आ जाएगा। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं कि फाइव पॉइंट फाइव थ्री गुणांक लिया गया है। तो इस तरीके से हाई स्कूल और इंटर का जो परसेंटेज निकालने का जो तरीका है या गुणांक निकालने का जो तरीका वही है कि हाई स्कूल के जितने परसेंटेज होंगे उसका टेन परसेंट लिया जाएगा और इंटर का जो परसेंटेज होगा उसका टेन परसेंट लिया जाएगा। स्नातक का गुणांक निकालने के लिए सबसे पहले आपको जो ग्रेजुएशन आपने कर रखा उसका जो तीनों ईयर का जो ग्रांड टोटल होगा वो आपको वो आपको देखना होगा। First year, second year, final में जो भी आपके ग्रांड टोटल होंगे उसको आपको देखना होगा, जो कि फाइनल ईयर के रिजल्ट में आपको मिलेगा। और उसके बाद प्राप्तांक आपको आपको देखना होगा, जो भी आपके तीनों ईयर के टोटल ग्रांड टोटल होंगे उसको आपको देखना होगा। फिर आपका इसको कैलकुलेशन करके इसका परसेंटेज आपको निकालना होगा, जो फार्मूला पहले बताया गया था। तो जो भी आप हाई स्नातक का जो भी आपका परसेंटेज होगा उसका जो है आपको ट्वेंटी परसेंट निकालना होगा। तो यहाँ पे आप इसको कैलकुलेशन करेंगे लगभग फिफ्टी टू परसेंट के आसपास यहाँ पे आएगा। जैसे इसको कैलकुलेशन करेंगे तो फिफ्टी टू पॉइंट वन जीरो के आसपास यहाँ पे इस कैलकुलेशन के आधार पर परसेंटेज निकाला जाएगा। तो जो भी आपका हाई स्कूल का सॉरी स्नातक का जो परसेंटेज रहेगा उसका आपको ट्वेंटी परसेंट निकालना होगा। तो ट्वेंटी परसेंट निकालेंगे तो जैसे इसका टेन परसेंट निकालेंगे तो फाइव पॉइंट टू वन आएगा और ट्वेंटी परसेंट जो हो जाएगा उसका टेन पॉइंट फाइव जीरो के आसपास आएगा। कुल मिला के स्नातक में आपके जो जितने भी परसेंटेज आएंगे उसके ट्वेंटी परसेंट जो है आपके गुणांक में काउंट होंगे। बात करते हैं यूटेट या सीटेट का जो गुणांक है वो कैसे निकालना है। तो यूटेट और सीटेट का जो पूर्णांक होता है वो डेढ़ सौ ही होता है। तो आपके डेढ़ सौ में जितने भी नंबर आएंगे, मान लीजिए कि आपके बासठ नंबर आए तो सबसे पहले आपको इसका परसेंटेज निकालना होगा सिक्सटी टू इंटू हंड्रेड।
अपॉन जो है आप 150 करेंगे तो लगभग इस कंडीशन में जो है परसेंटेज जो है 41 के आसपास आएगा। तो इस तरीके से सबसे पहले आपको जो सी टेट होगा या यू टेट होगा उसका परसेंटेज आपको निकालना होगा। इस कंडीशन में जैसे आप देख सकते हैं 41 के आसपास यहाँ परसेंटेज आएगा, उस 41 परसेंटेज का आपका 40 परसेंट यहाँ निकालना होगा। तो 40 परसेंट जो भी आपके सी टेट या यू टेट में परसेंटेज आएंगे उसका 40 परसेंट जो है काउंट किया जाएगा। तो 40 परसेंट आप यहाँ पे देख सकते हैं सिक्सटी वो सिक्सटीन पॉइंट फिफ्टी थ्री। तो इस तरीके से सबसे महत्वपूर्ण जो गुणांक निकालने में जो सबसे महत्वपूर्ण परसेंटेज या रोल जिसका होता है वो यू टेट या सी टेट का ही होता है, जो सबसे ज़्यादा बार अर्थात फोर्टी टाइम्स या फोर्टी परसेंटेज जो है परसेंटेज इसका गुणांक में काउंट किया जाता है। समझते हैं जो अपनी जो भी आपने ट्रेनिंग कर रखा है, बीएड कर किया है या फिर डीएलएड किया है, तो उसका जो गुणांक कैसे निकालेंगे। तो उसके लिए सबसे पहले आपको जो आपने जो ट्रेनिंग आपने करी होगी बीएड या डीएलएड की, उसमें जो पूर्णांक आपको प्राप्त हुए होंगे, पूर्णांक आपके प्रयोगात्मक या सैद्धांतिक के जो टोटल होंगे उन दोनों को आपको काउंट करना होगा। यदि आपके रिजल्ट में अलग अलग दे रखा है प्रैक्टिकल और थ्योरी में, तो उसको टोटल करना है। टोटल करने के बाद जो उसका टोटल जो पूर्णांक होंगे उसको आपको नीचे रखना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आठ सौ इसका है, गुणा सौ करेंगे, कुल मिला के जो आपके प्राप्तांक होंगे गुणा सौ बट्टे जो पूर्णांक होंगे उसको यहाँ पे करने के बाद परसेंटेज आप निकालेंगे। तो इस कंडीशन में जैसे यहाँ सेवेंटी फाइव परसेंट आएगा, बीएड में सेवेंटी फाइव परसेंट है और वो परसेंटेज आपका सैद्धांतिक और प्रयोगात्मक मिला के होना चाहिए। उसके बाद जितना भी परसेंटेज आपका आएगा उसको आपको गुणा करना है, ट्वेंटी परसेंट उसका निकालना है। तो यहाँ पे आप सेवेंटी फाइव का ट्वेंटी फाइव ट्वेंटी परसेंट यदि आप करते हैं तो लगभग पंद्रह अंक जो है, पंद्रह जो गुणांक बनेगा जो आपके सैद्धांतिक के लिए या बीएड के लिए जोड़े जाएंगे। इस तरीके से टेंथ से लेके स्नातक और स्नातक के बाद टेट तक जो भी आपने परसेंटेज निकाला होगा उसको आपको टोटल करना होगा। टोटल करने के बाद जो है आपका टोटल गुणांक निकल जाएगा। तो ये जो गुणांक हमने निकालना सीखा है वो एलटी के लिए है। एलटी के लिए इसी तरीके से गुणांक निकाला जाता है। अब बात करते हैं यदि आपने पीजीटी के लिए फॉर्म अप्लाई किया तो पीजीटी में जो है यूटेट या सीटेट की आवश्यकता नहीं होती है। उस कंडीशन में आपको यूटेट का जो परसेंटेज है वो गुणांक है नहीं निकालना है। उस कंडीशन में आपको जो आपने पीजी का रखा होगा उसका गुणांक आपको निकालना होगा। तो पीजी गुणांक निकालने का जो तरीका है वो आप पीजी का जो प्रतिशत है वो आपको निकालना होगा। प्रतिशत निकालने के बाद जैसे मान लीजिए आपने पीजी फिफ्टी परसेंट से किया तो फिफ्टी परसेंट का आपको ट्वेंटी परसेंट लेना होगा। तो दस नंबर जो है आपके यहाँ पे गुणांक पीजीटी के लिए आपके काउंट किए जाएंगे। ध्यान रहे कि पीजीटी के लिए जो है टेट या यूटेट मैंडेटरी नहीं होता, तो इसका जो गुणांक है वो अशासकीय विद्यालय में नहीं जोड़ा जाएगा। इस तरीके से आप यहाँ लिस्ट, लिस्ट में देख सकते हैं कि यहाँ पे जो है कुल गुणांक यहाँ पे इक्कीस नंबर पॉइंट में आपको दिखाई देगा fifty two point six nine है एक कैंडिडेट का है, ये sixty eight point four three है और sixty four point six eight है। इस तरीके से सेवन बेस्ट ऑफ सेवन को जो है यहाँ पे बुलाया जाता है। उसके बाद जो कमेटी बैठती है, कमेटी के द्वारा पाँच नंबर डिसाइड किया जाता है। तो पाँच इंटरव्यू के आधार पर जो है इंटरव्यू में केवल पाँच नंबर का ही खेल रहता है, पाँच नंबर ही उनके हाथ में रहता है जो कि आपके मेरिट को प्रभावित कर सकते हैं। तो पाँच नंबर में भी अगर कम से कम नंबर देने की बात करें तो कम से कम दो नंबर तो उनको देना भी आवश्यक होता है। तो इस तरीके से जिसका मेरिट अधिक रहता है उसमें जो है अशासकीय विद्यालय में उसके सिलेक्शन होने की जो प्रोसेस है या चांसेस है वो बढ़ जाते हैं। दोस्तों ये था आज का वीडियो। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इस वीडियो को रिगार्डिंग कोई और जानकारी आपको चाहिए तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं या फिर वीडियो को डिस्क्रिप्शन में आपको हमारा टेलीग्राम और व्हाट्सअप का संपर्क सूत्र मिल जाएगा, उसे भी ज्वाइन कर सकते हैं। मिलते हैं अगले एक ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। बाय बाय, जय हिंद।